जिले में भ्रष्टाचार किस तरह से हावी है, इसकी वानगी आप अक्सर देखते और सुनते रहते हैं, खासकर उन कामों में जिनमें राजनैतिक संरक्षण प्राप्त ठेकेदार या नेताओं के रिश्तेदार काम करते हैं। वह काम सिर्फ कागजों तक ही सीमित रहते हैं। सिर्फ नेता अपनी तिजोरी भरने के लिए जनता की गाढ़ी कमाई ठेकेदारों के माध्यम से अपनी तिजोरी में भर रहे हैं। ताजा उदाहरण अपने जनपद सीईओ सिरमौर और विधायक KP Tripathi के बीच हुई चर्चा सुन चुके हैं। किस तरह से अधूरे कार्य का भुगतान अपने चहेतों को करने का दबाव बनाया जा रहा था। ताजा मामला भी SEMARIYA विधानसभा क्षेत्र के करमई पुलिया का है, जहां ठेकेदार ने घटिया निर्माण कर एक बार फिर विकास कार्यों की पोल खोल दी है और यह सिद्ध कर दिया है कि किस तरह से अपने साथ साथ अपने चहेते नेताओं की तिजोरी भरी है। देखा जा सकता है कि 2 माह पहले बनकर तैयार हुई पुल की सड़क पर बड़ी दरारें आ गई हैं, जो कभी भी गंभीर घटना को अंजाम दे सकती हैं। स्थानीय लोगों की माने तो उक्त निर्माण में जमकर कमीशनबाजी हुई है, जिसके चलते ठेकेदार ने घटिया निर्माण किया और अब कभी भी गंभीर घटना घटित हो सकती है। देखिए किस तरह से भ्रष्टाचार की चरम सीमा को पार करते हुए उक्त पुल का निर्माण कराया गया और वर्तमान में क्या स्थिति है, जिसे देखकर अनुमान लगा लेंगे कि किस तरह का विकास नेता अपना कर रहे हैं और जनता की जान के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं।
तो हम बच्चे कहाँ खड़े हैं? ये कौन पुलिया है?
पुल में ये जर मोहरा के पुल है, करमाई में जो बनी
करमई में जो बनी है। अपना का देखन, ये देखिए एकर गड्ढा कै महीना पहले ये बनी हुई।
यह 2 महीना अभी न पूरा हुआ होगा।
जी
हाँ, 2 महीना भी पूरा नहीं हुआ है, ये हालत है इस।
जी
हाँ
कोई देखे वाला नहीं है अधिकारी कर्मचारी,
जी। अपना देखी कहूँ में मान ली कोनो साइकिल वाला आवा ये कि कोनो गाड़ी में 10 चक्का वाला आई तो इसो नीचे चला जाई, और साइकिल मोटरसाइकिल वाले यही तो उनका जिंदगी खराब हो जाइए।
हाँ
जिंदगी खराब कर
हाँ, उनकी सीधे मृत्यु होगी भैया, सीधे।
देख 2 महीना भी हुई है ये पुलिया का बने, ये विकास के दुहाई देत बागत है यहाँ के सांसद विधायक।
जी
को टट्टी साफ करत है तो को बुलडोजर चलवाए देत है, यहाँ नहीं देख रहे आके कि 2 महीना नहीं भे ठेकेदार चूना लगा के चला गया।
एकर जांच हो के चाहिए।
बिल्कुल का कहाँ चाहिए थे अपना।
हम लोग चाहते हैं कि इसकी जांच हो, इसकी मरम्मत हो, जो टूटी फूटी इसकी भाई वो हो।
हम ये चाहिए थे कि यह जांच हो।
हाँ, जो एजेंसी इसको बनाई है, जो ठेकेदार, उसका पैसा रोके और उसको फिर से दोबारा बनवाएं।
हाँ उसको, हाँ उसका पैसा रोक दिया जाए जब तक माने ये न सही हो।
जी आया कि 2 महीने तक नहीं चल पाई।
हाँ हाँ, 2 महीने नहीं, अभी पूरे नहीं हुआ बने।
2 महीना पूर्ण नहीं, 1.5 महीना दोनों साइड हमें छपाई का काम अधूरा है।
हाँ
अब देखिए किनारे किनारे ये रोड पूरी धंस गई है, कभी भी कोई भी दुर्घटना हो सकती है। ये एक, हालांकि इस वर्ष बारिश भी नहीं हुई, ज्यादा बारिश होती तो वैसे भी पहले चले जाते,
हाँ हाँ, वही जाता, हाँ पूरा हो जाता।
और इतनी कम बारिश में जब ये हाल है।
हाँ हाँ।